ये ग्राउंड टू अर्थ वाली बात हो गई कि भाई आप जमीन पर बैठ के बढ़िया तरीके से पढ़ रहे हो, ना कि हवा में उछल रहे हो पॉपकॉर्न की तरह से। उन सारे बच्चों को बेसिक से पढ़ा रहा था क्योंकि उसमें सारे बच्चे ऐसे थे जिन्होंने मैक्सिमम बच्चे ने वेक्टर नहीं पढ़ा। मैंने उस लोंडे के जो ABHI JAIN है, ठीक, उससे मैंने नोट्स मंगवाए, ठीक है। तो नोट्स मंगवाने की कुछ काफी सारी वजह थी। पहली वजह ये थी कि मैं जानना चाहता था कि वो किस प्रकार पढ़ा था, कि I R fifty six लेके आया, मतलब क्लास में किस हिसाब से वो पढ़ता था, नोट्स कैसे बनाता था। और दूसरा मैं ये भी जानना चाहता था कि कल को आप एक चैप्टर का नाम दीजिएगा, वो सेम नोट्स मैं तुझे यहाँ पर अपलोड कर दूंगा एक पर्टिकुलर चैप्टर के, फिर तू चेक कर लेना कि उसके क्लास का कंटेंट और जो मैंने तुम्हें दिया उसका कंटेंट में कितना डिफरेंस है, ठीक है। जो कुछ लोग ये बोलते हैं जरा पहले तो अलग कंटेंट देते थे, अब अलग कंटेंट देते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक। तो उसके लिए मैं, मैं तुमसे एक चैप्टर पूछूंगा लास्ट में, आज आप बता देना, नेक्स्ट क्लास में मैं उसके पीडीएफ लाके तुझे दिखा दूंगा। मैंने कहा ये है। जब मैंने उसके नोट चेक किए भाई कितनी अच्छी बात मुझे उसकी लगी, ये मैंने कुछ फोटो लिए उसके, अब तो ध्यान से देख, ये ए I R fifty six वाला बच्चा है, ठीक, ध्यान से देख। मैं क्लास में सपोज कोई चैप्टर पढ़ा रहा हूं वेक्टर, ये उसके वेक्टर के नोट्स है, ये उसके पूरा नाम वगैरह जो भी है, सॉरी ये, ये सारे इसका लिखा हुआ, उसका नाम लोंडे का ABHI JAIN, शानदार एकदम बहुत प्यारा मासूम सा बच्चा है, आईआईटी मुंबई में इस टाइम। मैंने वेक्टर पढ़ाया, मैं शायद उसको इस प्रकार से समझा रहा था कि भाई देख एक ब्लॉक है, ब्लॉक पे मैंने आगे लगाया 40 न्यूटन का फोर्स, पीछे लगा और आगे लगाया 30 न्यूटन का फोर्स, तो नेट फोर्स हो गया 70। और दूसरे केस में एक बार फोर्स लगाया आगे, एक बार फोर्स लगाया तो नेट फोर्स हो गया 10। मतलब इतने बेसिक से मैं उसको पढ़ा रहा था उस टाइम पे, ठीक। उन सारे बच्चों को बेसिक से पढ़ा रहा था क्योंकि उसमें सारे बच्चे ऐसे थे जिन्होंने मैक्सिमम बच्चे ने वेक्टर नहीं पढ़ा था। मतलब मैं अगर ये बना के दिखा रहा हूं क्लास में कि भाई देखिए ब्लॉक है, मैंने आगे लगाया 30 न्यूटन, पीछे लगाया 40 न्यूटन, तो एफ नेट हो गया 10। तो बच्चे का सिंसियरिटी लेवल देखो, ग्राउंड टू अर्थ दे, कितना ग्राउंड टू अर्थ तो सिंसियरिटी लेवल और किस लेवल का पेशेंस है कि वो इसको भी मजे से पढ़ रहा है, उसको भी लिख रहा है, नोट कर रहा है। एक दिन मैंने पहले भी एक बात बोली थी, एक लड़का और था, उसका नाम शायद शुभम था, मुझे याद नहीं है, वो ए I R thirteen लेके आया था, ठीक। मैंने उसको नहीं पढ़ाया था, लेकिन जो सर उसको पढ़ाते थे तो उन उस बैच में उस बैच के डाउट क्लियर करने के लिए मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी थी उस टाइम पे कि आप इस बैच के बच्चों को डाउट अगर आए तो क्लियर कर देना। तो उस बच्चे के नोट्स एक बार जब मैंने देखे तो उसने भी 10 किलोग्राम के ब्लॉक पे मास्टर ने बताया कि भाई 40 न्यूटन का फोर्स लगाया तो एक्सेलरेशन 4 आया। उसने एफ इक्वल टू एम ए का एक सिंपल सवाल को भी नोट कर रखा था। मैंने उससे पूछा ये भी लिख रखा तूने? बोले हाँ। वो स्टार बैच का बच्चा था। मैंने कहा यार गजब। तो ये बेसिकली आप समझ रहे हो, ये ग्राउंड टू अर्थ वाली बात हो गई कि भाई आप जमीन पर बैठ के बढ़िया तरीके से पढ़ रहे हो, ना कि हवा में उछल रहे हो पॉपकॉर्न की तरह से, ठीक है। अब किसी बच्चे से बोलोगे ए आर फिफ्टी सिक्स के लिए है फिफ्टी फोर कि भाई मास्टर ने जब ये पढ़ाना स्टार्ट किया तो वो ये भी नोट कर रहा है, ना कि वो स्पैमिंग कर रहा है, लेवल अप करो, ये करो, वो करो, ये क्यों करा रहे हो, ये तो आता है हमको ना, नो उछल कूद, प्यार प्रेम से पढ़। और ये इसके पहले पेज की कहानी नहीं है, ये मैंने चेक करी सारे पेज की कहानी है। जैसे मैंने यहाँ पे बताया, यहाँ पर भैया क्या होता है ट्रायंगल लॉ, क्या होता है यहाँ पर पैरेललोग्राम लॉ, बढ़िया तरीके से उसने बना रखा है कि दोनों भाई भाई हैं, लिख रखा है उसने भाई भाई। तुम्हें भी जैसा बोलता था भाई ये दोनों भाई भाई वाले डायग्राम है। मुद्दे की बात मैंने बोली, उसने भी यहाँ पे लिख दिया काम की बात ये है, दो वेक्टर के बीच का रिजल्टेंट बीच में से निकलेगा। मैंने बोला वहां पर बोल के निकला, उसने लिख रखा है रिजल्टेंट बीच में से निकलेगा ऐसे।
समझ मारी बात? तो ये सिंसियरिटी लेवल, सिंसियरिटी लेवल का मतलब ये नहीं होता कि आप केवल टफ सवाल के बारे में ही बात करो। सिंसियरिटी लेवल का मतलब है कि औकात में रहो, जमीन पे रहो। यहां उछल के level up level down popcorn की तरीके से यहां पे नाटकबाजी ना करो। जो मास्टर पढ़ा रहा है उसको चुपचाप बैठ के पढ़ो, ठीक। तो ये अकेला ऐसा नहीं है, मैं बोलूं तो किसी भी ऐसे बच्चे से मिल लेना जिसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, वो बहुत साइलेंट होता है, वो साइलेंट मेहनत करता है, ठीक है। ये इस तरह इधर उधर उछलने का काम करना, गंद फैलाना, ना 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 ना, वो साइलेंट ही पढ़ेगा मेहनत से, और अपना समय क्वेश्चन सॉल्व करने में लगाएगा, ना कि किसी आर्गुमेंट में या फिर ना किसी को डिफेम करने में, ना किसी प्लेटफॉर्म को डिफेम करने में लगाएगा, ठीक है। उसको मास्टर ने जितना पढ़ा दिया उसको अच्छे से पढ़ेगा, और उस पर जो होमवर्क दिया उसको होमवर्क सॉल्व करेगा बढ़िया तरीके से, और अगर समय बचा तो कोई किताबें सॉल्व करेगा। और हमारी बात तेरे सामने देख ले, एग्जाम्पल था, ठीक है। वेक्टर मैंने इसलिए निकाला क्योंकि तुम सबको वेक्टर आता होगा, वेक्टर के बाद ही तुम्हारे बैकलॉग बनना स्टार्ट होते हैं। वेक्टर तो, तो सब रहते हैं, उसके बाद धीरे धीरे बैकलॉग बनते हैं। मेरा एनएलएम का बन गया, मेरे सर्कुलर मोशन का बन गया, वर्क पावर एनर्जी का बन गया, साइंटो मास का बन गया, इस टाइप से जो होते हैं। और हाँ, एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, थोड़ा एक मिनट का टाइम और लूंगा। एक मैसेज और मुझे बड़ा बढ़िया मिला, ये वाला, सर प्लीज रिप्लाई, सर मैं लेक्चर नंबर 11 का इलेक्ट्रोस्टैटिक देख के कमेंट कर रहा हूं। सर मैं आपको 11 से फॉलो कर रहा था, बट ट्वेल्थ में काफी यूट्यूब के लोगों के चक्कर में आके मैंने आपसे पढ़ना छोड़ दिया, इलेक्ट्रोस्टैटिक लेक्चर नंबर 6 से ही, और फिर बाद में रियलाइज हुआ कि सलीम सर भी वही सेम चीज करा रहे हैं जो अच्छे बैच में कराई जाती है, बस देसी लैंग्वेज में। फिर मेरे को मेरी गलती समझ में आई, और वो बात जो है कि अपने टीचर को ब्लाइंडली फॉलो करना चाहिए, फॉलो योर टीचर ब्लाइंडली। फिर मैं आया लेक्चर नंबर 7 में, एक वीक शायद वो पीछे चल रहा है, और जो है अब जो भी है उसके आगे की कहानी। तो कुल मिला के ऐसा एक मैसेज मैं यहां लेके आऊं, लेकिन मेरे सामने ऐसे बहुत सारे मैसेजेस इंस्टा पे इधर उधर इधर उधर आए हैं। समय नहीं था स्क्रीनशॉट लाऊं, अभी बैठा था मैं क्लास से पहले, तो मैंने सोचा चलिए यहीं लगा देता हूँ, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे मैसेज थे, तो इसलिए मैं अब आपको ये बोलूंगा, बहुत बच्चे मिलेंगे बेटा आपको बरगलाने के लिए, बहुत बच्चे मिलेंगे आपको डाइवर्ट करने के लिए, आपको बस मेहनत करना है, अपने टीचर पे ब्लाइंडली भरोसा करना है। मैं हूं, सचिन सर हैं, अमित महाजन सर हैं, रोहित अग्रवाल सर आएंगे उसके बाद, हम सब लोग यहाँ पर जो है आपको बेस्ट कंटेंट देने के लिए हैं बेटा, ब्लाइंडली फॉलो करनी है। बस एक बात याद रखना है कि कोई भी तेरा दोस्त, चाहे वो दोस्त हो या फिर सो कॉल्ड दोस्त हो या फिर अनजान हो, वो तुझे कभी सही सलाह जल्दी से नहीं देगा, याद रखना। तो अपने दोस्त से कह ले कि मेरे 100 में से 80 नंबर आए हैं, उसके, उसके, उसके कलेजे पे ना छुरियां चल जाएंगी, उसको अच्छा नहीं लगेगा सुन के। कॉमन सी बात है, कॉमन फैक्ट है, उसको अच्छा नहीं लगेगा सुन के, ठीक है, उसको बुरा लगेगा, बोला इसका 80 कैसे आ गए, मेरे तो 20, मेरे तो 40 ही रह गए, ठीक। तो वो निगेटिव गेम खेलेगा। ये हर जगह होता है, ये, ये, ये इसमें उसकी गलती नहीं है, हम इंसान ही ऐसे हैं, क्या करें, इंसानों के अंदर जेलेसी फैक्टर होता है, जे फैक्टर होता है, तो क्या करें, ठीक है। ये, ये, ये नीचे वाले लेवल पर नहीं है, ये ऊपर वाले लेवल पर भी होता है। जब तू कॉलेज के बाद प्लेसमेंट में जाएगा, ठीक है, तब भी तुझे एहसास होगा कि जब वो तेरे दोस्त का इंक्रीमेंट ज्यादा हो गया, तेरा कम रह गया, तो तू उसमें जेलेसी फैक्टर में आ जाएगा, यार गलत बात है यार, इसका ज्यादा कैसा हो गया मुझसे, ठीक है। तो ये चीज है बेटा, इसलिए दूर रहे ऐसे लोगों से। चलो पढ़ना, पढ़ने वाली चार का, का, के कार्यक्रम को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो कल हम लोगों ने एक शायद एक बहुत अच्छा डाउट एक लड़की ने पूछा था, मैं खुद को रोक नहीं पाया, मैं वो लेके आया हूं यहां पर, ध्यान से सुनो। उसने पूछा good morning sir, I am from the Lakshya batch, sorry sir यहां लिखने के लिए, बट मैं ये, ये, जी जो थोड़ा आगे काम की बात थी। बोले सर आपने जो कल electric field inside the cavity वाला टॉपिक करवाया था, वहां पर गॉस लॉ यूज करेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करनी है, तो उतना, उतने।